सब्सक्राइब करें जुम्मा किचन को और बेल आइकन को दबाएँ ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आपके पास सबसे पहले फ्री में पहुंचें। Hello friends, welcome to Jumma kitchen. आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं सभी के फेवरेट मटर पुलाव। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही सिंपल रेसिपी से हम ये बनाने वाले हैं। बिल्कुल खुशबूदार और जिस तरह से देग में मटर पुलाव बनते हैं बिल्कुल उसी तरह से ये बनने वाले हैं। तो बहुत उसके लिए हमने लिया है एक ये बर्तन और इसमें हाफ कप ऑयल लिया है। तो मटर मेरी है डेढ़ कप और चावल मैंने लिए हैं तीन कप। तो ये मटर और चावल की रेशियो आप अपनी पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ऑयल में डालेंगे ये दो तेज़पात के पत्ते और डालते हैं कुछ खड़े गरम मसाले जो कि इस तरह से हैं। एक टीस्पून ज़ीरा, तीन हरी इलायची, पाँच लौंग, एक टीस्पून काली मिर्च, एक ये बादियान का फूल, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक और ये लिया है हमने जावित्री। तो आधा फूल हमने जावित्री का भी लिया है। तो ये सभी चीज़ें हम इसमें डाल देते हैं और कुछ सेकंड के लिए हम इनको फ्राई होने देते हैं ताकि इनका जो फ्लेवर है वो ऑयल में आ जाए। अब ली है हमने एक प्याज, इसको बारीक काट लिया है। इसको हम हल्का सा गोल्डन फ्राई करेंगे, ज़्यादा हम डार्क कलर इसका नहीं करेंगे, बस लाइट गोल्डन ही करेंगे। ज़्यादा डार्क करने से जो पुलाव है उसका कलर बहुत डार्क हो जाता है। तो बस ये हल्का सा फ्राई हो जाती है तो फिर हम दिखाते हैं। तो दो से तीन मिनट हमने प्याज को फ्राई कर लिया है, इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो गया है। तो अब डालेंगे हम इसके अंदर एक टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, यानी अदरक लहसुन का पेस्ट भर के डाल दिया है। फ्रेश ले लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसको भी हम थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। अब डालेंगे हम इसके अंदर तीन हरी मिर्चें। ये मोटी वाली हरी मिर्चें हैं, कम तीखी वाली हैं, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। थोड़ा सा इनको फ्राई कर लेते हैं। अब ली है मैंने आधा कप दही और फ्लेम लो कर दी है और ये दही हम डाल देते हैं। तो जब पुलाव बनाते हैं, दही डालते हैं तो दही का बहुत अच्छा सा खट्टा सा फ्लेवर आता है पुलाव में। इसको थोड़ा सा भून लेते हैं हम। तो दही को हम अच्छे से भून लेंगे जब तक कि दही का जो कलर है वो चेंज नहीं हो जाता। तो अब डालेंगे हम इसके अंदर मटर।
तो ये मैंने ली है फ्रेश मटर और ये ढाई कप मटर मैंने ली है। और इसमें डालेंगे हम नमक। तो अभी तो मैं दो टीस्पून नमक डाल रही हूँ, बाद में मैं चेक कर लूँगी। थोड़ा सा हम इसको भी भून लेते हैं। थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं। तीन टेबल स्पून के करीब मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अब मटर को हम कवर करके पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देते हैं ताकि मटर थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। तो मटर जब तक गल रही है, हमने लिया है एक टेबलस्पून सौंफ और एक टेबलस्पून साबुत धनिया। इनको मिक्सी में डाल के दरदरा पीस लेते हैं। तो पाँच मिनट मैंने मटर को पका लिया है। अब डालेंगे इसमें ये सौंफ और धनिया। साथ ही में हम डालेंगे इसमें एक टेबलस्पून हरी मिर्च का अचार, जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप ये डालेंगे तो इससे जो आपका पुलाव है उसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त हो जाएगा। कोई भी अचार आपको मिल जाए वो डाल सकते हैं आप। थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेते हैं। और दूसरी तरफ़ मैंने वाइट बासमती राइस लिए थे, तो तकरीबन मैंने तीन कप वाइट बासमती राइस लिए थे, long grain white basmati rice. उनको मैंने अच्छे से धो के 20 से 25 मिनट के लिए भिगो दिया था। तो वो राइस हमारे पकने के लिए तैयार है। मटर अच्छे से भुन गई है। अब हम डालेंगे इसके अंदर पानी। तो हमने तीन कप मेजरिंग कप से नाप के राइस लिए थे, तो उसका डबल हम पानी डाल रहे हैं क्योंकि हम इसको खुले में पका रहे हैं। तो छः कप हम इसमें पानी डाल रहे हैं। तो पानी में बॉईल आने का हम थोड़ा सा वेट करते हैं। तो देखिए पानी में बॉईल आ गया है। तो अब हम अपनी कर देते हैं फ्लेम को लो। और ये रहे हमारे राइस जो कि अच्छे से भीगे हुए हैं। इनका मैंने पानी निकाल दिया है और ये डाल देते हैं हम मटर के साथ। अच्छे से सभी चीज़ें मिक्स कर लेते हैं। इस स्टेज पर हम चावलों के पानी का नमक चेक कर लेंगे। अगर नमक कम होगा तो थोड़ा सा डाल सकते हैं हम। तो नमक बिल्कुल ठीक है। अब हम इसमें अच्छे से एक बॉईल आने का वेट करते हैं। तो चावलों में आ गया है बॉईल।
अब हम इसको इतना पकाएँगे कि इसका जो पानी है वो 70 से 80 परसेंट तक ड्राई हो जाए। तो चावलों का काफ़ी पानी ड्राई हो गया है। अब ये लिया है हमने थोड़ा सा फ़ूड कलर, जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, इसको हमने पानी में घोल दिया था। तो ये बस हम थोड़ा सा डाल देते हैं। और अब हम इसे कवर करके 10 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएँगे और उसके बाद गैस बंद करने के बाद भी हम इसको 10 मिनट के लिए नहीं खोलेंगे, फिर उसके बाद खोल के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए तैयार है हमारा बहुत ही ज़बरदस्त और खुशबूदार मटर पुलाव, जो कि झटपट बन गया है और बिल्कुल इसमें से इस तरह की खुशबू आ रही है जिस तरह से आप देगी मटर पुलाव खाते हैं उसमें से आती है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।